हिर्ट ऑफन्न्स,,वेल्कम नोगे चैनल, दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक स्टॉक लेकर आयए हूं, और इस्टॉक में हमें शॉट टम के लिए enter करना है, क्यों करना, stop loss क्या होगा, target क्या होगा, सब कुछ मैं इस وィडियो में बिल्कुल entscheiden बताऊंगा तो वीडियो को द्यान से देखिए तभी आपको यहां पर समझ में आएगा और वीडियो कर पूरा देखते हैं तो चार्ट ट्रेडिंग भी आपको यहां पर सीखने को मिलेगा क्योंकि मैं चार्ट पर समझाता हूं कि स्टॉप को किस तरह से कैसे बाई करना है औ बहुत हैं वह 156ट पर दिया है और 1256 पर देने के बाद यहां से एक अच्छी का सकती है लेकिन उससे पहले हम यहां मार्च संदू 2020 को इसने अपना 52 वीक लो बनाया था और यहां से हम लोग एक सपोर्ट तलाशने की कोशिश करेंगे कि वहां से लेकर यहां आज के जो डेक चल लए यह इसके आसपर्स तक कोई अच्छा खासा सपोर्ट निकल कर आ रहा है या नहीं तो इसके लिए हम लोग य 476 रुपए का और यहां पर जैसे इसने लो बनेया वहां से बहुत अच्छी खासी यहां पर बाउंस आई श्टॉक में और श्टॉक ने जो लाश्ट टाइम का जो 52 वीक इसका हाई था वो 1405 रुपए का हाई बनाया मतलब कि 400 रुपए से ले करके 1400 रुपए लगबग 1000 र रुपए की मुमेंट आई ओपर की तरफ वहां से प्रॉफिट बुकिंग होई कुछ तो फिर से स्टॉक में गिरावाट आई और जो यह वाले ट्रेन लाइन चल लही थी हमारी इसी वाले ट्रेन लाइन पर जाकर इसने अपना सपोर्ट फिर से बनाया उसके बाद फिर से इसमें हमें एक और हाई देखने को मिला जो कि था 1274 रुपए पिछले वाले हाई से इसका हाई था छोटा क्योंकि अगर हम लोग यहां पर हाई देखते हैं तो 1405 रुपए का था और दूसरा वाला हाई हमें देखने को मिल रहा है कि 1274 रुपए का था और यहां पर पहला low हमें देखने को मिल रहा है 476 रुपए का और दूसरा वाला low हमें देखने को मिल रहा है 1000 रुपए का तो यहां पर higher high and higher low का pattern बनते वोई stock उपर की तरफ जा रहा है है तो अब हमें देखने को मिल रहा है कि इस stock में जो consolidation हो रही है तो फिर से इस ने एक और low बनाया जो कि पिछले वाले low जो एक हजार रुपय था उससे काफी उपर ये वाला low अमा था नेक्स्ट वाला और ये वाला low के अगर हम लोग बात करते हैं तो 1136 रुपय का यहाँ पर इसने low बनाया और काफी दिनों से यहां पर देखते हैं तो दो-तीन अबतों से consolidate कर रहा है यह stock इस वाले price पर लेकिन आज क्या हुआ है कि आज की जो इसकी closing है वो काफी important है अगर हम लोग इससे पहले closing देखते हैं यहां वाली इस वाली candle की हम लोग देखते हैं 19 अगर्स्त की तो यहां पर होई थी closing 1255 रुपए पर और आज की closing है 1256 रुपए तो पिछली वाली closing थी 19 अगर्स्त को वहां से लेकर और आज तक 19 अगर्स्त से लेकर के लगबग 6 नवंबर तक यह जो अपना हाई जो बनाया था 1214 रुपए का लेकिन closing आकर दिया था 1250 रुपए पर मतलब sustain नहीं कर पाया वहां पर और इसका जो यह वाला closing है वह काफिए important है तो यह हां पर जो इसकी closing हुई थी 1255 रुपए 65 पैसे पर और आज की जो closing हुई है इसकी 1256 रुपए 35 पैसे पर लगबग एक रुपए ऊपर बढ़कर इस स्टॉक ने closing दिया है तो अब हमें देखने को क्या मिल ला है कि लगबग जो इसका 3-4 महिने का high closing था high price था उसके ऊपर आज इसने close किया है तो यहां से एक अच्छी कासी मुवमेंट हमें ऊपर की तरफ देखने को मिल सकती है क्योंकि यहां पर काफी दिन से stock consolidate कर रहा था पर 1256 का प्राइस देखिए 3-4 बार इसने ब्रेक भी किया एक बर यहां पर एक बर यहां पर एक बर यहां पर और आज का दिन तो चार बार इसने कोशिश किया था लेकिन आज जो चोथी बार है इसने successful पिछले वाले हाई के ऊपर closing दे दिया है तो अब हमें यह stock कहां तक मुवमेंट कर सकता है वो दीखना है तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर अगर stop loss की यहां पर बभयन का है और पचाश दिन का है और 100 दिन का है और 200 का मुवमीं ःवरेज मैंनेगे यहां पर लगाया हुआ है तो हमें देखने को मिल रहा है कि जो 5 डे का EMA है वो ट्रेड हो रहा है अभी यह वाली कैंदल हमारी 5 डे का है यह वाली जो लाइन है हमारी ब्राउन कलर की यह 5 डे का सबसे ऊपर है जो की ट्रेड कर रहा है 1221 रुपए पर और 9 डे का जो EMA है वो 1214 रहे हैं और इसके नीचे का अगर हम लोग 20 डे का इम में देखते हैं तो वो निकल कर आ रहा है 1198 रुपए पर और जो 50 डे का इमें निकल कर आ रहा है वो 1131 रुपए पर जो कि यहां पर इसने अपना लो बनाया था दूसरी बार तो यहां पर अगर आपको एंट्री करना है तो किस प्राइज पर एंट्री करना है आज का जो हाई वाला प्राइज है 1246 रुपए 90 पैसे तो आपको 1267 रुपए 60 रुपए पर आपको एंट्री करना है 1267 रुपए पर यहां से एक रुपए उपर आपको एंट्री करना है और टार्गेट मैं अगर बताऊं तो उससे पहले मैं ये सारे moving averages डिलिट कर देता हूं ताकि आपको मैं clear तरीके से समझा पाऊं तो यहाँ पर देखे सब को मैंने हटा दिया हैं और यहाँ पर जो हमारे train line लगी थी वो अल्रेडी लगी हुई है तो हमें देखने को मिल दा है वो 1400 रुपए के आसपस निकल कर आ रहा है क्योंकि यहाँ पर इसने अपना 52 वीक हाई बनाया हुआ था और इस स्टॉक ने जो कि हायर लोग का closing देते हुए उपर की तरफ जा रहा है हायर हाई और हायर लोग का pattern मनते हुए तो यहाँ पर तीसरी बार इसने support लिया है दो ब हम दो चलते हैं एनसी इंडिया की website पर और वहाँ पर देख लेते हैं कि इसकी delivery percentage क्या चल रही है अगर delivery percentage 40% के ऊपर होगी तो काफी अच्छा मौका है यहाँ पर इसी stock में आपको entry करने का देखें दोस्तों यहाँ पर मैंने एनसी इंडिया की website खोल लिया है और यहाँ पर को मिल रही है और यहाँ पर buy और sell quantity देखते हैं तो sell quantity लगी है 1420, buy quantity कुछ भी नहीं लगी है अगर हम लोग इसका 52 week high और low की बात करते हैं तो 52 week इसका high था 1405 रुपए और 52 week low जो इसका था वो 476 रुपए हैं अगर हम लोग यहाँ पर security wise delivery position की बात करते हैं तो हमें यहाँ आपर 18% का delivery percentage देखने को मिल आएं और जब इसमें आप कल देखिए अगर 50% के आप 40% के ऊपर अगर delivery percentage आपको इंट्राडेम देखने को मिले और आज का जो high है इसको यह break करें और यह दोनों जो combination मिलेगा अगर मतलब कि आज के high को break करें उस टाइम आप देखना कि इसमें delivery percentage कितना चल रही है पांच मिनट बाद अगर यहां पर 40% के ऊपर होगी तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं 1400 रुपए के लेवल के लिए और स्टाप मैंने और स्टाप लॉस मैंने अल्रेडी बता दिया है ठीक है दोस्तों और दोस्तों अगर आप भी हमारे premium ग्रूप में जोड़ना चाहते हैं हमारे WhatsApp ग्रूप में जोड़ना चाहते हैं तो description में account opening का link दिया गया है उस link के दौरा अगर आप अपना account open करते हैं हमारे अंडर में तो मैं आपको अपने WhatsApp ग्रूप में जोड़ता हूँ जहां पर मैं आपको bankruptcy option selling की call बिल्कुल free में देता हूँ जिसक बोड़ दनिवान